हलो स्टूडेंट्स आइम डॉक्टर अर्चना सिंग एसोसीट प्रोफिसर इन बॉटनी MSJ गोवर्मेंट PG कॉलिज भरतपूर आज हम डिस्कस करेंगे रस्ट और इस्मट्स के बीच में क्या सिमिलारिटीज होती हैं और क्या तो सबसे पहले हम बात करते हैं सिमिलारिटीज बिट्वीन रस्ट और इस्मट्स के बीच में क्या समानता हैं The mycelium in both passes through two stages, the monocaryotic stage and the dicaryotic stage. दो stage होती है, mycelium दो stage जो से pass होता है, पहली stage जो primary stage खहलाती है, वो monocaryotic यानि एक केंद्र किये अवस्था, monocaryotic means एक केंद्र किये अवस्था and the dicaryotic secondary stage होती है, जिसमें दो केंद्रक होते हैं, दो एक केंद्र किये अवस्था. The dicaryotic mycelium is of greater importance, it is usually perennial in both, it is intercellular and obtains nourishment by means of hostoria, it produces tally to spores. Dicaryotic mycelium जो है, उसका महत जो है वो अधिक होता है, और यह हमेशा जो इस्थिती है वो dicaryotic बनी रहती है, रस्ट और स्मट के बीच में, और यह mycelium जो है intercellular, यानि अंतर कोश किये होता है, और अपना भोजन जो है वो hostoria यानि चूश कांगों की साहिता से प्राप्त करता ह और इसके द्वारा टेलिटो स्पोर्स जो है वो उत्पन किये जाते हैं, motile cells in the life cycle of both ismarts and rust are lacking, किसी भी प्रकार के चलन कोशिकाएं रस्ट और इस्मट में नहीं पाई जाती हैं, द्वारा टेलिटो स्पोर्स इन बोथ आर रेस्टिंग स्पोर्स and on germination produce basidio स्पोर्स, अस्टिलेगो ट्रिटिसाई is the only exception, जो टेलिटो स्पोर्स हैं वो एक विश्राम अवस्था वाले स्पोर्स होते हैं, जिनको हम रेस्टिंग स्पोर्स कहते हैं और जर्मिनेशन करने प करते हैं, केवल अस्टिलेगो ट्रिटिसाई में यह वस्था नहीं आती है, the tertiary mycelium and basidio carbs are lacking in both, त्रतियक mycelium और basidio carb जो है उसका इन में अभाव होता है, the dollypore parenthesome septal complex which is a hallmark of the basidiomycities is absent in both the rust and smut, dollypore parenthesome जो पाया जाता है basidiomycities का एक महतपून hallmark है, वो इन दोनों rust और smut में अनुपस्थित होता है, इन nature, both appear to be obligate in their parasitism, but recently the scientists have been able to grow both on culture media as facultative separates, यह दोनों कैसे हैं, obligate यानि आविकल्पी आविकल्पी पर जीवी यानि जिसका कोई अन्य विकल्प ना हो, तो आविकल्पी पर जीवी होते हैं, लेकिन scientist ने इनको culture media पर ऐज़े faculty टिप सेप्रोफाइट की तरह ग्रो करने में सफलता प्राप्त की है, अब हम आते हैं, dissimilarities between rust and smuts, क्या-क्या असमानताएं हैं, rust और smut के बीच में, wheat rust are heteroseous and others are autoseous, wheat rust जो होती है, गेहूं का जो किट रोग है, यसमें गेहूं किट जो है, वो heteroseous यानि कई प्रकार के sports जो है, वो इसके अंदर पाये जाते हैं, और बाकी जो rust होती हैं, वो autoseous होती है, The rust are intercellular and obtain their nutrition by means of hostoria, clamp connections on the secondary mycelium are rare, rust में intercellular mycelium पाया जाता है, और यह mycelium अपना भोजन जो है, वो चुशकांगों के साहता से प्राप्त करते हैं, Clamp connection जो है, वो rust के अंदर rarely ही मिलते हैं, यानि के अनुपस्थित होते हैं, The dicharyotic mycelium produces three kinds of binucleated spores, uridospores, teletospores on the primary host and ACO spores on the alternate host, तो dicharyotic mycelium जो है, वो तीन तरह के spores पैदा करता है, यह spores binucleated होते हैं, जिन में पहला है, uridospores और teletospores, यह गेहूं के उपर बनते हैं, गेहूं जो है, वो प्राथमिक परपोशी कहलाता है, primary host है, प्राथमिक परपोशी कहलाता है, और asio sports जो है, वो alternate host, alternate host कौन सा होता है, बारबेरी, जिसको हम barbaris के नाम से भी जानते हैं, तो asio sports जो है, वो बारबेरी के उपर बनते हैं, और बारबेरी जो है, वो एकांतर परपोशी कहलाता है, तेलिटो स्पोर्स जो है, वो मैसीलियम के टर्मिनल सेल से उत्पन होते हैं, तेलिटो स्पोर्स जो है, वो दो भाग में विभक्त होता है, दो सेल से बना हुआ होता है, और प्रते एक सेल में दो नुकलियस या दो केंद्रक पाए जाते हैं, Each cell of the two cell Teleto Spores produces an Epi Bacidium which bears four Bacidium spores. प्रतेक Teleto Spores के प्रतेक कोशिका से एक Epi Bacidium निकलता है जिस पर चार Bacidium spores उत्पन होते हैं. यह है इस्ट्रिगमेटा के ऊपर लगते हैं Bacidium spores और इनका जो निसकाशन है जिस तरीके से यह डिस्चार्ज होते हैं यह वाटर ड्रॉप मेथर से डिस्चार्ज होते हैं. अब हम आते हैं स्मर्स के ऊपर. इस्मर्स आर ओटोशियस रस्ट थे हैटोशियस लेकिन इस्मर्स कैसे हैं ओटोशियस हैं आप समांगी. इस्मर्स में भी इंटर सेलूलर और इंटरा सेलूलर इस्मर्स जो है वो अंतर कोश्किये और अंतरा कोश्किये दौनों प्रकार के होते हैं. होस्टोरिया इसमें उपस्थित होते हैं क्लैम कनेक्शन्स आर कॉमन क्लैम कनेक्शन्स जो है वो स्मट के अंदर पाए जाते हैं इट प्रोड्यूसेस अनली वन काइंड ओव बाई नुक्लियेट स्पोर्स कॉल्ड दा स्मट स्पोर्स इसमें एक ही प्रकार के स्पोर्स बनते हैं जो बाई नुक्लियेट है और यह स्पोर्स इसमट स्पोर्स कहलाते हैं इनको हम तैली टो स्पोर्स जो रस्ट के तैली टो स्पोर्स हैं उनसे कंप्यर कर सकते हैं Smut spores are formed from the intercalary cells. Intercalary cells से smut spores का की उत्पत्ती होती है. The brand spores, telito spores are unicellular and binucleate. Telito spores जो हैं वो unicellular होते हैं और binucleate होते हैं. The single-celled brand spores which is equivalent to telito spores germinates to produce a single epibacidium which bears a variable number of basidio spores. They are not born on the stigmata nor are they discharged violently. Single-celled brand spores जो हैं वो telito spores के समान होते हैं. Germinate करकर single epibacidium बनाते हैं. इस epibacidium पर चार basidio spores लगते हैं. यह basidio spores किस पर लगते हैं? Strigmeta के उपर लगते हैं और इनका discharge जो है वो एकदम से violently होता है. इसके साथ ही यह वीडियो समाप्त होता है. Thank you. यह जए जए हैं अजए हैं.